आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे और मकई के आटे के साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता, जिसमें हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसाले के साथ में एक स्टफिंग भी बनाएँगे, जो खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसमें मटर के साथ साथ एक और चीज़ का इस्तेमाल किया है, जो कि एकदम सीक्रेट है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है ये तो जल्दी से हम रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हम मसाला बनाएँगे तो इसके लिए मैंने आधा छोटी चम्मच सौंफ ली है, आधा छोटी चम्मच जीरा लिया है, आधा छोटी चम्मच ये धनिया के बीज लिए हैं, सात आठ काली मिर्ची ली है और साथ में इसके आधी छोटी चम्मच अजवाइन ली है, जो कि डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। साथ में जब भी हम खाने में यूज़ करते हैं ना तो इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है और एक अलग ही फ्लेवर देती है। तो सबसे पहले हम इन सारे मसाले को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर तक के लिए भुनना है, लगभग दो से तीन मिनट के लिए। हल्का सा इनका कलर चेंज हो जाएगा और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे, ठंडा होने देंगे। इसके बाद में हम इन्हें दरदरा कूट लेंगे। तो देखिए, मैं ये मसाले निकाल कर साइड में रख देती हूँ। अब आटा लगाएँगे तो मैंने यहाँ पर दो कप गेहूँ का आटा लिया है। इसके साथ में आधा कप मकई का आटा लिया है और ये दो चम्मच सूजी। बहुत ही अच्छा लगता है और एकदम क्रिस्पी नाश्ता हमारा बनने जा रहा है। इसका फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए ऐड करूँगी कसूरी मेथी। तो यहाँ पर दो चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसके साथ में ऐड करेंगे दो चम्मच ये सफ़ेद तिल। बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं, आप चाहें तो ज़रूर से डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दीजिए। फिर थोड़े से इसमें हल्दी का पाउडर डालेंगे दो चुटकी, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अब बीच में थोड़ा सा एक होल बना लेते हैं, एक छोटा सा, इसमें रखेंगे हम ये तेल। तो यहाँ पर दो चम्मच मैंने तेल लिया है और यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भरकर मैं ले रही हूँ दही। और फिर इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा सोडा, लगभग एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम है। तो ये सोडा इसलिए डाल रही हूँ ताकि ये जो हम नाश्ता बना रहे हैं ना, ये अंदर तक अच्छे से सिकेगा, अंदर तक कुक हो जाएगा और अच्छे से फूलेगा भी। अब आटा और ये जो चीज़ें हमने डाली है ना, सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद में थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम डो बनाएँगे। इसका जो डो बनाना है ना फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं। जैसे हम पूड़ी बनाते हैं ना, वैसा ही इसका डो बनाकर हमें तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी मिक्स करते हुए मैंने इसका डो बनाकर तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये नरम नहीं है और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं है। इसे हम सेट होने के लिए छोड़ देंगे, तब तक हम फिलिंग बनाएँगे, यानी अंदर की स्टफिंग बनाएँगे। तो इसको साइड में रख देते हैं।
अब मैंने कढ़ाई में तेल डाल लिया है, एक बड़ा चम्मच और दो हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है। यहाँ पर आप बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं तो मिर्ची को हटा सकते हैं या फिर तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच सौंठ पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर और फिर डालेंगे थोड़े से सफ़ेद तिल, एक छोटी चम्मच। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ पर ना मैंने मटर को बॉईल करके रख लिया था पहले ही तो मैं इसमें चार से पाँच चम्मच मटर के दाने डाल रही हूँ। इससे जो हमारी फिलिंग बनेगी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और अभी विंटर का सीज़न है तो मटर हर जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि फिर तो हमें मिलने नहीं वाली है। हाँ आप इसको फ्रीज़ में स्टोर करके रख सकते हैं। तो जो हमारी फ्रोज़न मटर बन जाएगी। आपको कैसे बनानी है फ्रोज़न मटर, उसकी रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच कुटी हुई मूंगफली ऐड कर दी है, भुनी हुई मूंगफली थी और ये मसाला ऐड किया है जो हमने दरदरा कूट कर रखा था। और फिर डाल दी है इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी और यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार से पाँच कच्चे केले जिन्हें मैंने बॉईल कर लिया था और मैश कर लिया था। तो ये पाँच केले मैंने लिए थे जिन्हें अच्छे से मैश कर लिया है और ये सब मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो केले की जगह पटेटो का भी यूज़ कर सकते हैं और अगर लहसुन प्याज का इस्तेमाल करना चाहें वो भी कर सकते हैं, लेकिन आज हम ये नाश्ता बिना लहसुन प्याज, बिना आलू का बना रहे हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है गरम मसाला और बिल्कुल थोड़ा सा डाला है आमचूर पाउडर और नमक डाल दिया है और अब इन सारे मसाले को और ये जो केले हैं इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आमचूर पाउडर और गरम मसाला बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ही डालना है, जैसा कि आपने देखा है। अब यहाँ पर देखिए सारे मसाले मैंने अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और ये हमारा मिक्सचर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हो चुका है। इसे मैं उसी बाउल में निकाल रही हूँ जिसमें मैंने कच्चे केले निकाले थे तो ज़्यादा बर्तन भी ख़राब नहीं होंगे और हमारा काम भी हो जाएगा। अब इस मिक्सचर को पूरी तरह से ठंडा करना है आगे की प्रोसेस के लिए तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर देखिए आटा देख लेते हैं, हमारा अच्छे से रेस्ट हो चुका है इस आटे का और एकदम ये सॉफ्ट भी हो गया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो गया है, जैसा टेक्सचर हमें चाहिए था बिल्कुल वैसा। ये ना तो बहुत ज़्यादा गीला है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है। तो देखिए इस तरह से इसमें से छोटे छोटे से पेड़े बनाकर तैयार करेंगे। पूड़ी से थोड़े ज़्यादा बड़े रखेंगे, जैसे कि आप कचौड़ी बनाते हैं उसके लिए। और यहाँ पर देखिए हमारी जो स्टफिंग थी वो भी ठंडी हो चुकी है। तो मैंने इसमें थोड़े से धनिए के पत्ते डाल दिए हैं एकदम बारीक कट करके। और अब धनिए के पत्ते को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। ये काम मैं हाथ से कर रही हूँ, आप चाहें तो चम्मच से भी कर सकते हैं। और अगर केले के थोड़े बड़े टुकड़े रह गए हों इसमें तो उनको भी आप अच्छे से मैश कर दीजिएगा। तो थोड़े थोड़े से रह जाते हैं, उनको मैं बीच बीच में मैश भी कर रही हूँ। ये जो स्टफिंग है ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि इसमें मैंने मूंगफली के जो दाने डाले हैं ना, वो जब मुँह में आते हैं तो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कसूरी मेथी का फ्लेवर है और जो मसाले हमने इसमें भुनकर डाले हैं रोस्ट करके, उनकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये ज़रूर से आप ये नाश्ता बनाकर तैयार कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। आप चाहें तो इसको सुबह के टाइम में बना लीजिए, फिर शाम के टाइम में बना लीजिए, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा सबको। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर स्टफिंग की थोड़ी छोटी छोटी सी गोलियाँ बना ली है और अब जो आटा था ना, जो पेड़े हमने निकाले थे, उसका भी मैंने इस तरह से हाथों से इसको फैला लिया है, जैसे कि हम कचौरी के लिए फैलाते हैं, सेम वैसे ही करना है। स्टफिंग को बीच में रखेंगे और इस तरह से इसको पैक कर देंगे। बिल्कुल भी खुला नहीं रहना चाहिए, अच्छे से पैक हो जाना चाहिए और चारों तरफ से इसको ऐसे घुमा देंगे ताकि आटा कहीं से भी खुला ना रहे और स्टफिंग बाहर ना आए। तो देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ, ऐसे ही आपको तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए एक कोला मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हमने अच्छी सी स्टफिंग भरी है तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये। और यहाँ पर देखिए मैंने एक और बनाकर तैयार किया है, इसमें भी अंदर स्टफिंग डाल दी है और इसे चारों तरफ से अच्छे से पैक कर दिया है। कहीं से भी ये खुला नहीं रहना चाहिए और इसमें बिल्कुल भी दरारें नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने 12 पीसेस टोटल बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इन्हें कुक करेंगे। कुक करने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर अप्पम पात्र लिया है। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अप्पम पात्र में कम तेल में ये नाश्ता बनाकर तैयार कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अप्पम पेन में तेल डाल दिया था और फिर जब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें सफ़ेद तिल डाल दी है। जो बीच वाले ये जो तीन खंड रहते हैं ना, इनका जो ऑयल है बहुत जल्दी गर्म हो जाता है क्योंकि यहाँ पर सेंटर में ही हमारी जो गैस की फ्लेम है वो पड़ती है। तो इस वजह से ये जो बीच वाला पार्ट है ये बहुत जल्दी ही गर्म भी होता है और बीच में जो भी हम चीज़ फ्राई करते हैं मतलब सेकते हैं ना, वो जल्दी से कुक हो जाती है। तो इसको ढककर आराम से हम कुक करेंगे एक से दो मिनट के लिए और बीच बीच में आप चेक ज़रूर करते रहिएगा क्योंकि जो सेंटर वाले पीसेस है ना वो जल्दी से सिक जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इनको कुछ सेकंड के लिए कुक किया और फिर मैं पलट रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो गया है। बीच वाले सबसे पहले चेंज करिएगा, नहीं तो वो जल भी सकते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ये अप्पम पेत्र नॉन स्टिक है तो इसमें कोई भी नाश्ता हम बनाएंगे तो वो जलेगा नहीं। आप चाहें तो इनको नॉर्मली कढ़ाई में नमक डालकर और वैसे भी बेक कर सकते हैं, तो उससे भी ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इनको पलट दिया था, फिर से ढक दिया था और अभी मैंने वापस से ढक्कन हटा दिया है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बीच वाले गोले हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है, एकदम गोल्डन हो चुके हैं और ये अच्छे से सिक चुके हैं। ऊपर से क्रिस्पी लगते हैं, अंदर से एकदम सॉफ्ट रहते हैं और हमने इसमें सोडा डाला है तो इस वजह से ये हल्के हल्के फूल भी जाएँगे, जिसकी वजह से इनमें दरारें भी आ जाती हैं और ये फट जाते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इसी तरह से ढकते हुए इनको हल्का थोड़ी थोड़ी देर तक ढकते हुए इनको अच्छे से सेक लेते हैं। और ये जो बीच वाले तीनों गोले हैं ना, ये अच्छे से सिक चुके हैं, बहुत ही अच्छे से ये गोल्डन हो चुके हैं और ऊपर से एकदम क्रिस्प हो चुके हैं। तो सबसे पहले मैंने ये सेंटर वाले हटा लिए हैं ताकि ये और ज़्यादा सिके ना मतलब कि जल ना जाए इस वजह से। बीच वाले हटा लेंगे और यहाँ पर जो जगह खाली हो गई है बीच में तो यहाँ पर हम दूसरे गोले डाल देते हैं ताकि जल्दी जल्दी से हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा, समय भी कम लगेगा और ऑयल भी ज़्यादा नहीं लग रहा है। तो इस तरह से आप ये नाश्ता एकदम हेल्दी वे में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने चिमटी की हेल्प से इन सबको पलट रही हूँ और इस तरह से एक एक करके सबको बाहर भी निकाल रही हूँ जो सिकते जा रहे हैं उनको। और आप देख सकते हैं कि एकदम सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो ये लीजिए हमारा नाश्ता बनकर एकदम तैयार हो चुका है। इसको मैं सर्व कर रही हूँ इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ, जो कि मैंने घर पर ही बनाई है। और साथ में हरी चटनी मतलब हरे धनिए की चटनी है, एकदम तीखी वाली। तो ये दोनों चटनी के साथ में इनका कॉम्बिनेशन जो है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखाती हूँ कि अंदर से कैसे बने हैं। ये जो बनाए हैं हमने, ये हल्के से फूले भी हैं, इनका साइज़ बड़ा हुआ है और अंदर से इनकी स्टफिंग जो है एकदम सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है ये। मूंगफली का इसमें टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है तो आप ज़रूर से बनाकर ट्राई कीजिएगा, बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। और अगर आपको ये आटे से बना ये नाश्ता पसंद आया हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नाश्ते में आप कभी भी ये आ, आ, आप इनको जो भी नाम देना चाहें आप दीजिएगा, पर बनाकर ज़रूर तैयार कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।